बहुत बार छोटी जगहों से रोजगार की तलाश में, काम की तलाश में कुछ लोगों को बड़े शहरों की तरफ मुड़ना पड़ता है। वहाँ उन्हें कैसे अपना जीवन चलाना पड़ता है, कैसे रहना पड़ता है, कैसी मुश्किलें आती हैं, इसकी झलक हमें मिलेगी लेसन chhotu's House में। तो चलिए देखते हैं ये lesson Chhotu's House.
Subscribe the channel NM Creative Learning for educational video.
Class 3 EVS Chhotu's House. Chhotu came to Mumbai for the first time. Chhotu पहली बार मुंबई में आया था। तो जब वो आया तो उसने यहाँ पर देखा कि किस प्रकार का लाइफ है। तो ये सब पिक्चर मुंबई की हैं। अब वो कैसे वहाँ पे रहा तो ये यहाँ पे दिखाया गया है। अब ये देखिए किस तरीके से वो रहा। अब हम इसमें क्वेश्चन देखते हैं। Question number 1, what did Chhotu think when he looked at the pipe? जब छोटू ने, अ, पाइप को देखा तो उसने क्या सोचा? यहाँ पर आंसर लिखा है, he thought that the pipe is the best place to live, कि रहने के लिए वो सेफेस्ट प्लेस है। दोबारा कर लेती हूँ। Chapter 5 class 3 EVS Chhotu's House. Chhotu came to Mumbai for the first time. पहली बार छोटू मुंबई में आया तो उसने देखा कि किस तरह की लाइफ है, कितनी बारिश हो रही है, ठंड लग रही है। फिर उसे पाइप में सोया, वहीं उसने अपना खाना बनाया, वहीं अपने क्लोथ्स को ड्राई किया। फिर आप देख रहे हैं कि कैसे छोटू का फ्रेंड आ गया, दोनों फिर बात कर रहे हैं। तो चलिए अब देखते हैं questions. What did Chhotu think when he looked at the pipe? Chhotu ने क्या सोचा जब उसने पाइप को, अ, देखा? आंसर ये लिखा है, ही थॉट, उसने सोचा that the pipe is the safest place to live, कि रहने के लिए पाइप ही सबसे सुरक्षित जगह है। Pipe can save him from strong winds, pipe उसे तेज हवाओं से बचा सकता है, रेन से, कोल्ड ठंड से बचा सकता है। Question number second, how did Chhotu use the pipe? Chhotu ने पाइप को कैसे यूज़ किया? छोटू यूज्ड हो जाएगा यहाँ पर क्योंकि क्वेश्चन में डिड है। द पाइप टू स्लीप, सोने के लिए उसने यूज़ किया। Question number third, into which part did Chhotu divide the pipe? Chhotu ने पाइप को किन किन पार्ट्स में डिवाइड किया? एंड इट्स सराउंडिंग एरिया, जो उसका आसपास का इलाका था, एरिया था, सराउंडिंग्स का मतलब है एरिया।
उनको कैसे डिवाइड किया। तो ये आप यहाँ पर देखेंगे जो कि इसके ज़्यादा बड़े पार्ट थे तो वो मैंने यहाँ पर ग्रीन में राइट कर दिए हैं। ये फोर के फोर पॉइंट्स उसके आंसर हैं। First, a part was use for drying cloth. आपने देखा ना क्लोथ ड्राई कर रहा है यहाँ पर, एक पार्ट तो उसने क्लोथ को ड्राई करने के लिए यूज़ किया। A part was use for storing water, एक को उसने वाटर स्टोर करने के लिए यूज़ किया। तो यहाँ पर आप देखेंगे वाटर स्टोर हो रहा है, रखा है ना ऊपर glass. A part was use for sleeping portion, एक को स्लीपिंग के लिए, देखो यहाँ पे स्लीप कर रहा है ये। A part was use for cooking portion, और एक पार्ट को कुकिंग के लिए, देखो कुक कर रहा है ना, तो इस तरीके से उसने उसको इतने पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। Now question number fourth, in which part of this house will Chhotu like to spend most of his time? House के किस पार्ट में छोटू अपना ज़्यादा समय बिताना चाहेगा? क्वेश्चन में ही देखो बहुत सारा पार्ट होता है आंसर का। छोटू विल, विल है ना इसमें, तो विल इधर छोटू के बाद आ जाएगा। Chhotu will like to spend most of his time at the part, उस पार्ट में बिताना चाहेगा where guest can come and sit, जहाँ गेस्ट आ सके और उसके साथ बैठ सकें। Question number five, why do you think Chhotu invited Monu to live with him in the pipe? Chhotu ने मोनू को अपने साथ पाइप में रहने के लिए क्यों इनवाइट किया होगा? अब यहाँ पर इसका आंसर हमने लिखा है। देखो इसके भी बहुत सारे रीज़न हैं, तो सारे रीज़न हमने यहाँ पे दे दिए हैं। ये तीनों के तीनों पॉइंट इस क्वेश्चन नंबर फाइव के आंसर है। नंबर वन, पहला रीज़न क्या है? Because Monu has no place to live, क्योंकि मोनू के पास भी रहने की कोई जगह नहीं थी। सेकंड क्या है? Monu can live easily in the pipe, Monu भी आसानी से पाइप में रह सकता है। थर्ड, छोटू लिव्ड एलोन, छोटू अकेला रहता था, एलोन का मतलब अकेला। So he use to get bored, इसलिए वो बोर हो जाया करता था। मोनू को talk and play with him, Monu उसके साथ बातें कर सकता था और उसके साथ प्ले भी कर सकता था। अब यहाँ पे draw a picture of your house in your notebook, अपने नोटबुक में अपने हाउस की पिक्चर को ड्रॉ करिए। तो ये आपको अपने हाउस की ड्रॉ करनी है, कलर उसमें कलर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who all live with you in your house, आपके हाउस में और कौन-कौन रहते हैं आपके पास। तो ये आपको देख के देखो, आ, अब आपको पता होगा ना आपके हाउस में कौन-कौन रहते हैं आपके पास। तो यहाँ मैंने राइट कर दिया है, मदर फादर तो सभी के रहते हैं, sister brother grandfather grandmother, अगर ये रहते हैं तो आप राइट करें, और अगर ये नहीं रहते हैं तो फिर आपको कोई इनको राइट करने की ज़रूरत नहीं है। Chhotu divided the pipe into different parts. आपने देखा कि छोटू ने पाइप को डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया था। Write the names of the different parts of your house. अब आपको अपने हाउस के डिफरेंट पार्ट्स के नेम राइट करने हैं। Kitchen, bathroom, bedroom, lobby, drawing room, study room, kitchen, अब यहाँ पर how much time in a day do you spend in each part of your house, आप अपने हाउस के हर पार्ट में कितना कितना टाइम बिताते हो। तो यहाँ पे लिखा है किचन में वन आवर, बेडरूम में एट आवर्स, लॉबी में थ्री आवर्स, बाथरूम में ट्वेंटी मिनट्स, क्योंकि बाथरूम में ज़्यादा कौन ठहरता है। Next question, is there any part of your house where a particular member of your family spends more time? क्या कोई हाउस का ऐसा पार्ट है जहां आपकी फैमिली का कोई विशेष मेंबर ज़्यादा टाइम बिताता हो? तो हाँ, मदर बिताती है ना। Mother spends more time in kitchen, क्योंकि मदर को वहाँ पे कुक करना होता है। अब is there any part of your house, ये तो हो गया है। Father goes to kitchen for a short time. Next ये था कि शॉर्ट टाइम के लिए कौन मेंबर जाते हैं, तो फादर जाते हैं किचन में कम समय के लिए। You must have seen, तुमने देखा होगा, that some animals also live with us in our houses, कि हमारे हाउस में कुछ एनिमल्स भी रहते हैं हमारे साथ। Some of these animals live with us, कुछ एनिमल्स तो हमारे साथ इसलिए रहते हैं because we want them to, क्योंकि हम उन्हें चाहते हैं कि वो रहें। While some are there uninvited, कुछ ऐसे होते हैं अनइनवाइटेड, उन्हें हम चाहते नहीं, इनवाइट नहीं करते हैं उन्हें हम। तो अब आपको देखना है, देखो क्या क्या यहाँ पे अलग अलग रहते हैं। ये बड़ी अच्छी सी पोएम है, पढ़ो। Home sweet home, you always tell me mother, माँ तुम हमेशा मुझे कहती हो, the house belongs only to us, कि ये हाउस केवल हमारा ही है। But how do I believe, लेकिन मैं विश्वास कैसे करूँ, that mother when I know it belongs to many more, माँ जब मैं जानता हूँ कि ये औरों का भी हाउस है ये। Look mother how these mice, कि कैसे तो माइस का मतलब चूहे, जो माइस होते हैं, देखो ये रे, ये भी तो घरों में ही रहते हैं ना। Mice are all playing catch catch together, catch catch खेल रहे हैं, क्योंकि एक के पीछे दूसरा माइस भागता रहता है ना। कैसे अच्छे से उसने बताने की कोशिश करी है। And look how these mosquitoes fly, और मॉस्किटो कैसे फ्लाई करते रहते हैं, ये मॉस्किटो बने हुए हैं यहाँ पर। And how peaceful lies the happy spider, और जो हैप्पी स्पाइडर, स्पाइडर मकड़ी, कैसे ऐसे लगता है कितने पीसफुली रह रही है। And look mother at the lazy lizard, और लिजर्ड को देखो लगता है कितनी लेजी है, क्योंकि स्लो स्लो चलती है ना। How slowly it crawls to and fro, इधर उधर कितने स्लोली चलती है। And look at so many black ants, और इतनी ब्लैक एंट्स की तरफ तो देखो, all marching in रो, सारी एक की एक रो में चलती हैं, लाइन में चल रही है ना, देखो लाइन बनी हुई है ये। And look outside in the courtyard, और बाहर जरा आंगन में देखो, the birds are all pecking about, pecking का मतलब चोंच से उठा उठा के खाना, कि जो बर्ड्स हैं वो कैसे पैक कर रही हैं। Just like when my sister and I sometimes fight, quarrel and shout, और एक दूसरे को चोंच मार रही हैं, और वैसे ही बिल्कुल जैसे कि मेरी सिस्टर और मैं कभी कभी फाइट करते हैं, क्वेरल करते हैं, चीखते भी हैं।
दैट इज़ वाई, इसीलिए आई से डियर मदर, मैं ये कहता हूँ, don't think this house is only ours, ये मत सोचो कि ये हाउस केवल हमारा ही है। इट्स डियर टू अस, ये हमें प्यारा है। And all who live here, और उन सबको भी जो यहाँ रहते हैं, उनका भी हाउस यही है। And have been living for many years, और वो भी यहाँ कितने ईयर से रह रहे हैं। रैट्स हैव पुअर आई साइट, देखो कि नॉलेज की बात कही है। Rats have poor eye sights, rats की आंखों की रोशनी कम होती है। But have excellent sense of smell, लेकिन उसमें स्मेल करने की, टच करने की, टेस्ट करने की बहुत अच्छी, अ, उनकी सेंस होती है। अच्छी लगी ना पोएम? अब यहाँ पे draw pictures of any two animals that live in a house uninvited. ऐसे कुछ, अ, टू एनिमल्स की पिक्चर बनानी है जो अनइनवाइटेड हमारे घर में रहते हैं। Write their names below the picture, picture के नीचे नेम भी राइट करना है। जैसे आप रैट बना सकते हैं, लिजर्ड बना सकते हैं, मॉस्किटो, एंट, स्पाइडर, ये वन इनसाइड और वन दैट साइड आपको बनाना है ये। Next question, do you keep your house clean? क्या आप अपने हाउस को क्लीन रखते हैं? हाउ तो कैसे रखते हैं? There is regular brooming, brooming का मतलब झाड़ू लगाना, डेली झाड़ू लगाते हैं। There is regular mopping of floor, mopping का मतलब पोछा लगाना। डेली फ्लोर पे, फ्लोर कहते हैं फर्श को, मॉपिंग करते हैं। Bathroom is clean daily, bathroom को डेली क्लीन किया जाता है। Dusting is done twice a week, एक हफ्ते में दो बार डस्टिंग करते हैं। डस्टिंग का मतलब धूल झाड़ना। आप इसे चेंज करके भी लिख सकते हैं और कैसे कैसे क्लीन करते हैं अपने हाउस को आप। Who all help to keep your house clean, और कौन आपके हाउस को क्लीन करने में हेल्प करता है? ऑल फैमिली मेम्बर्स, हु हटाइए और ऑल फैमिली मेम्बर्स लिख दीजिए। हेल्प ऑल भी हटेगा। Help to keep your our, your का आवर हो जाएगा, our house clean. Where do you go to freshen up in the morning, आप मॉर्निंग में फ्रेश होने के लिए कहाँ जाते हैं? I go to toilet to freshen up, fresh होने के लिए मैं टॉयलेट में जाता हूँ। Last question, where do you throw the garbage of your house, आप अपने गार्बेज कहते हैं कूड़े को, आप अपने हाउस का कूड़ा कहाँ फेंकते हो? We throw the garbage in the dustbin, हम डस्टबिन में गार्बेज को थ्रो करते हैं। Kept on the road side, जो सड़क के किनारे पर रखा हुआ है। Is the area around your house clean, क्या तुम्हारे हाउस के चारों तरफ का एरिया, अराउंड मैंने चारों तरफ, चारों तरफ का एरिया क्लीन है? यस, द एरिया योर का माई हो जाएगा, the area my around my house is clean. Next question, do you use a toilet in और अराउंड योर हाउस, क्या आप अपने घर के, अ, आसपास का या घर के अंदर वाला टॉयलेट यूज़ करते हैं? तो इसमें, अ, आपको बताना है, अगर टॉयलेट आपके घर में है तो वो बताइए I use a toilet in my house, और अगर वो अंदर नहीं है आसपास है तो फिर अराउंड वाला करना है, फिर इन नहीं आएगा। I use a toilet around my house. Okay, who cleans it, उसे कौन क्लीन करता है? मेरी मम्मा क्लीन करती है, my mother cleans it.
How do you help in keeping it clean? तुम उसे क्लीन करने में कैसे हेल्प करते हो? हाउ का मतलब कैसे होता है। I always flush toilet after use. Flush का मतलब जैसे आपने स्कूल में भी देखा होगा, सिस्टम लगा होता है पीछे जिसमें वाटर होता है, उसमें बटन होता है, उसे प्रेस करो तो वाटर बाहर निकल जाता है बहुत सारा एक साथ, उससे वो क्लीन हो जाता है, तो उसे कहते हैं फ्लश करना। मैं यूज़ करने के बाद टॉयलेट को हमेशा फ्लश करता हूँ। अब है यूज़ ऑफ टॉयलेट, टॉयलेट को कैसे यूज़ किया जाता है। सिम्मी नोटिस, सिम्मी ने देखा that her friend Billu was getting uncomfortable. Uncomfortable बेचैन, रेस्टलेस, कि उसका दोस्त बिल्लू बेचैन है। He was not talking to her, वो उसे बात भी नहीं कर रहा था। सिम्मी, बिल्लू what happen, क्या हुआ? You look so dull, तुम इतने डल दिख रहे हो। Billu, I don't know how to use the toilet properly, मुझे टॉयलेट को ठीक से यूज़ करना ही नहीं आता। Heera ma'am would be on her round, और मी हीरा मैम अभी राउंड पे आएंगी। And again she would scold me. Scold का मतलब डांटना, और मुझे फिर दोबारा से डांटेंगी। As usual for not using the toilet properly, इसलिए कि मैंने टॉयलेट को ठीक से यूज़ नहीं किया। Simmi, why don't you use the toilet properly then? फिर तुम ठीक से यूज़ क्यों नहीं करते हो? बिल्लू, I am scared, मुझे डर लगता है that I would fall in the toilet pit. ये जो टॉयलेट का पिट होता है, पिट ये देखो बना हुआ है ना, ये गड्ढा यहाँ पर जिस पे बैठते हैं, कि मैं टॉयलेट पिट में गिर जाऊंगा। सिम्मी, how stupid, कितने बेवकूफ़ हो। And now I know it is you and many of our friends like you who make our toilet so dirty by not using the toilet properly. तो अब मुझे पता चला कि तुम और तुम्हारे जैसे और बहुत सारे दोस्त टॉयलेट को डर्टी कर देते हैं क्योंकि उन्हें टॉयलेट ठीक से यूज़ करना नहीं आता। Don't be scared, डरो मत। बी रेस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार बनो। Let us now see how to be responsible. चलो अब देखते हैं कि रेस्पॉन्सिबल बनते कैसे हैं। Use the toilet by sitting properly. Toilet को ठीक से बैठ के यूज़ करो। Always flush it with water after use. हमेशा यूज़ करने के बाद फ्लश करो पानी से। वॉश योर सेल्फ प्रॉपरली, अपने आप को ठीक से वॉश करो। Wash your hands thoroughly. Thoroughly का मतलब पूरी तरह से, फुल्ली, अच्छे तरीके से अपने हैंड्स को वॉश करो। आप भी करते हो ना? अब देखो यहाँ पे बताया, leave the toilet as clean as you want it for yourself. Toilet को उतना क्लीन करके छोड़ना है जैसा कि तुम चाहते हो कि मुझे क्लीन मिलना चाहिए। तो देखो इसने पहले ये फ्लश किया, ये प्रेस कर रहा है ना, ये नंबर वन। नंबर टू, अगर मान लीजिए कहीं पे फ्लश नहीं हो पा रहा है तो मग से ही वाटर डाल दीजिए। अब इसके बाद नेक्स्ट है describe the toilet area in your school. अपने स्कूल के टॉयलेट एरिया को डिस्क्राइब करिए। तो बताइए आपके स्कूल में कितने कैसे टॉयलेट हैं, आ, किस प्रकार की सीट है वहाँ पर, इंडियन सीट है, वो आपको अपने स्कूल के अकॉर्डिंग राइट करना है। Is it clean, क्या वो क्लीन? हाँ, जाता है स्कूल रहते हैं। Yes it is clean. Who cleans it, कौन क्लीन करता है? स्वीपर होते हैं स्कूल में, जमादार। स्वीपर क्लीन इट, हाउ कैसे करता है वो उसको? ब्रूम से और हार्पिक से यूज़ करता है। He cleans it with Harpic and broom.
ब्रश, सीट को ब्रश से क्लीन किया जाता है, तो ब्रश मिले Harpic, brush and broom. Broom झाड़ू को कहते हैं। How do you help in it, तुम इसमें कैसे हेल्प कर सकते हो? I flush it after use, मैं उसे यूज़ करने के बाद फ्लश करता हूँ। फ्रॉम नाउ, अब से, Billu use the toilet responsibly. Billu ने बड़ी जिम्मेदारी के साथ टॉयलेट को यूज़ किया। He left it clean after its use, use करने के बाद उसे बिल्कुल क्लीन छोड़ा। एंड वॉश हिज हैंड्स, और अपने हैंड वॉश कर लिए। Do you leave the toilet as clean as you want it for yourself? क्या आप भी टॉयलेट को उतना क्लीन छोड़ते हो जैसे चाहते हो? यस। अब इसके बाद ये आ, अपने आगे के हम क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे लिखा है what will happen if you do not do the above. अब अबव क्या था, इसमें लिखा है कि कैसे, when do you think your hands get dirty. आपके ऊपर है enlist the times when you wash hands. Hands आप कब कब वॉश करते हैं, तो ये आपको पता है कि I wash my hands after using toilet, before taking meal, after taking meal, तो ये यहाँ पे लिख दिया गया है। और इसके बाद है बाथिंग एंड ब्रशिंग टीथ, ये आप खुद ही करते हो, नेल अपने वो ट्रिम करते हो, taking bath every day. What will happen if you do not do the, अगर हम ये नहीं करते क्या होगा, वी विल फॉल सिक, यहाँ पे लिखा है। सिक क्या होता है, बीमार हो जाना। Look how beautifully Lata's house is decorated. Decorate का मतलब है सजाना। देखो जरा लता का हाउस कैसे अच्छे से सजा हुआ है। Is there any special way in which you decorate your house? क्या आप और किसी अच्छे तरीके से अपने हाउस को डेकोरेट करते हो? व्हेन एंड हाउ, कब और कैसे। We decorate our house on Diwali, Diwali पे डेकोरेट करते हैं। वी यूज़ लाइट्स, कैंडल्स, मोमबत्ती यानी कि flowers etcetera to decorate our house, अपने हाउस को डेकोरेट करने के लिए। अब अपने फ्रेंड से पूछता पूछना है कि वो कैसे डेकोरेट करता है। Name the things with which you decorate your house. We decorate our house with flowers, paintings, flower pots and wall hanging. जो सजा दीवार पे टांगते हैं ना, उनके लिए वॉल हैंगिंग वर्ड प्रयोग होता है। तो इस प्रकार से आपने ये देखा कि लेसन कितना इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है ये, और आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ें इसमें लेसन में दी गई हैं। ओके, बाय।